Hello friends, digital English solution में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Past indefinite tense के अनुवाद करने के नियम के बारे में विस्तार से बता रहा हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। और इसे अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसे शेयर करिए और लाइक करिए। अब हम आगे देखते हैं Past indefinite tense के पहचान। तो सबसे पहले Past indefinite tense की पहचान आप देख सकते हैं कि इस काल के वाक्यों के अंत में ता, था, ते, थे, ती, थी ये शब्द आते हैं। ता, था, ते, थे, ती, थी या आ, ए, ई ये अक्षर और मात्रा दोनों के रूप में आ सकते हैं वाक्य के अंत में। साधारण वाक्य के अनुवाद करने के नियम। सभी कर्ताओं के साथ मुख्य क्रिया का दूसरा रूप लिखा जाता है। सभी कर्ताओं के साथ मुख्य क्रिया का दूसरा रूप लिखा जाता है और था, थे, थी का अनुवाद नहीं किया जाता है। वाक्य के अंत में जो आएगा था, थे, थी तो उसका अनुवाद नहीं किया जाता है, अर्थात वाज वेयर का भी प्रयोग नहीं होता है। वाज वेयर का प्रयोग उस समय होता है जब वाक्य में मुख्य क्रिया नहीं होती है और सहायक क्रिया ही मुख्य क्रिया का काम करती है, तब हम वाज वेयर का प्रयोग करते हैं। अब साधारण वाक्य के अनुवाद करने के लिए सबसे पहले उसकी वाक्य रचना को देखते हैं। सबसे सामान्य वाक्य रचना होती है इसकी। सबसे पहले हम सब्जेक्ट का चयन करते हैं वाक्य से, फिर क्रिया का दूसरा रूप लगाते हैं और अंत में ऑब्जेक्ट लिखते हैं। जैसे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल में, मैंने कल एक शेर देखा। मैंने कल एक शेर देखा में सबसे पहले कर्ता क्या है, मैंने, तो मैं की अंग्रेजी क्या होती है, आई, और देखा सा, तो I saw a lion yesterday. तो सा मुख्य क्रिया का दूसरा रूप है, ऑब्जेक्ट है शेर, और देखना इसकी वर्ब थी। दूसरे वाक्य में मैं इस गांव में रहता था, तो आप देख इस वाक्य से कर्ता का सबसे पहले चयन करें। कर्ता को पहचानने के लिए क्रिया से कौन का प्रश्न पूछा जाए तो जो है कर्ता का उत्तर मिल जाता है। तो मैं इस गांव में रहता था, तो इस वाक्य में क्या है, रहना क्रिया है, तो रहना से पूछिए कौन, तो कौन के उत्तर में आएगा मैं, तो ये मैं जो है इसका कर्ता है, इसकी अंग्रेजी होती है आई। क्रिया रहना है, इसकी अंग्रेजी लिव और सेकेंड फॉर्म लिव्ड होता है। इन this village इसका ऑब्जेक्ट है।
हमने कल उसकी सहायता की, तो हमने सहायता की, कौन किया? हमने, इसलिए कर्ता जो है हमने शब्द हुआ, तो हम की अंग्रेजी वी और सहायता करने की अंग्रेजी हेल्प्ड, और ऑब्जेक्ट इसका क्या है? हिम, उसकी, और जो बचा हुआ है एडवर्ब है वह yesterday. We helped him yesterday. अगला वाक्य है वह कल बाजार गया। वह कल बाजार गया, तो इस वाक्य में गया शब्द जो है यही क्रिया है, तो कौन गया? वह, तो वह करता है, तो इसलिए सबसे पहले उसकी अंग्रेजी ही और उसके बाद में गया, मुख्य क्रिया का दूसरा रूप लगाया जाता है, तो गया जो है क्रिया है तो इसका दूसरा रूप went. He went to market yesterday. फिर सका शब्द आने पर अगला वाक्य का प्रकार होता है सका शब्द आने पर। सका शब्द यदि वाक्य में आता है तो सका शब्द की अंग्रेजी जो होती है वह कुड लिखी जाती है, लेकिन सभी कर्ताओं के साथ सका शब्द की अंग्रेजी कुड लिखी जाती है और सभी कर्ताओं के साथ मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है। सामान्य वाक्य में मुख्य क्रिया का दूसरा रूप लिखा जाता है। सका शब्द आएगा तो मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाएगा और सहायक क्रिया के रूप में कुड का प्रयोग किया जाता है। अब वाक्य की रचना आप देख सकते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस। सबसे पहले हम सिलेक्ट क्या करते हैं किसी सेंटेंस का अनुवाद करते समय सब्जेक्ट, फिर सका शब्द आने पर कंपलसरी होता है कुड, सका शब्द की अंग्रेजी, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं और एट लास्ट हम ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको स्पष्ट कर सकते हैं। तुम उसे हरा सकते थे, ये फर्स्ट एग्जाम्पल है, तुम उसे हरा सकते थे, तो इसमें सका शब्द आया है, तो आप कंफर्म हो गए होंगे कि इसमें सबसे पहले क्रिया का चयन कर लें। हराना क्रिया है, तो कौन हरा सकता था? तुम, तो तुम इसका कर्ता है, तो तुम की अंग्रेजी सबसे पहले यू, फिर सका शब्द आने की वजह से सूत्र के हिसाब से हम सब्जेक्ट के बाद जो है कुड का प्रयोग करेंगे, फिर क्रिया का पहला रूप हराना के अंग्रेजी डिफीट और उसे जो है ऑब्जेक्ट है हिम, तो you could defeat him. Next sentence से और ये कंफर्म हो जाएगा, मोहन एक कार खरीद सकता था, तो इसमें भी सका शब्द है, सकता था, और खरीदना इसकी क्रिया है। कौन खरीदना खरीदेगा? मोहन, तो क्रिया है खरीदना, मोहन है कर्ता और बचा हुआ है जो है वह कर्म है एक कार। तो मोहन सबसे पहले कर्ता की अंग्रेजी मोहन, सका शब्द की अंग्रेजी कुड, खरीदना की अंग्रेजी बाई ए कार, तो Mohan could buy a car. सूत्र के हिसाब से आप देख सकते हैं सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद कुड, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, एट लास्ट हमने ऑब्जेक्ट का प्रयोग किया है।
वह एक गीत गा सकती थी, तो वह एक गीत गा सकती थी में आप देख सकते हैं सका शब्द इसमें भी आया है। सका शब्द आया है तो कुड का प्रयोग करना है आपको कर्ता के बाद। क्या कर सकती थी? गा सकती थी, तो गाना क्रिया हुई। कौन? वह, तो वह कर्ता हो गया, तो she could sing a song. मजबूरी प्रकट होने पर, अगला वाक्य है मजबूरी प्रकट होने पर। मजबूरी प्रकट होने पर क्या करते हैं? इसका सभी कर्ताओं के साथ सहायक क्रिया हैड टू का प्रयोग किया जाता है और मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है। सभी कर्ताओं के साथ मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है, यह ध्यान रखिएगा। सभी कर्ताओं के साथ सहायक क्रिया हैड टू का प्रयोग किया जाता है और सभी कर्ताओं के साथ मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है। तो ये मजबूरी प्रकट होने पर हम उस वाक्य का अनुवाद करते समय इस नियम का प्रयोग करते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, सब्जेक्ट का चयन करते हैं, फिर हैड टू जो सहायक क्रिया बनेगी इसकी मजबूरी प्रकट होने पर, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। तो एग्जाम्पल देखें, रिया को झूठ बोलना पड़ा, यानी कि झूठ बोलना नहीं चाहती थी, बोलना पड़ा तो मजबूरी थी, इसलिए कर्ता रिया है तो रिया और हैड टू सबके साथ लगना है। फिर बोलना, बोलना करी टेल, क्या बोलना पड़ा? झूठ, इसका ऑब्जेक्ट है। Riya had to tell a lie. उसे आज अपना गांव छोड़ना पड़ा, तो इसमें भी उसे आज अपना गांव छोड़ना पड़ा, यानी इसमें भी मजबूरी है। तो हम वाक्य का भाव समझ करके वाक्य का अनुवाद करेंगे और अगर आपका सही भाव पकड़ में आया तो आप निश्चित रूप से अनुवाद में कोई गलती नहीं करेंगे। तो यहाँ पर छोड़ना पड़ा शब्द से आप देख सकते हैं कि मजबूरी प्रकट हो रही है, इसलिए कर्ता ही उसका वह उसे जो है छोड़ने का काम उसके द्वारा किया गया। सहायक क्रिया सबके साथ वही रहेगी। Leave, he had to leave his village today, आज की अंग्रेजी। मुझे यहाँ रात में रुकना पड़ता था, यानी कि ना चाहते हुए भी रुकना पड़ता था, तो इसलिए सबसे पहले मुझे, मुझे यहाँ पर मी नहीं लिखा जाएगा, कर्ता के रूप में आई लिखा जाएगा। हैड टू मस्ट है, सबके साथ लगेगा मजबूरी प्रकट होने पर। स्टे इसकी सहायक मुख्य क्रिया है रुकना, तो I had to stay here at night. तो इस तरह से आप और भी वाक्यों को ले करके उसका अनुवाद सूत्र को देख करके कर सकते हैं और अनुवाद करने के लिए आपको अपनी वर्ड पावर बढ़ाना बहुत ही आवश्यक है। अगला वाक्य का प्रकार है आदत प्रकट होने पर। तो यदि वाक्य से आदत प्रकट हो तो उस वाक्य का को अंग्रेजी में अनुवाद करते समय सभी कर्ताओं के साथ यूज टू का प्रयोग किया जाता है और मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है। तो ये कब होता है? जब वाक्य से आदत प्रकट होती है। यूज टू का प्रयोग उस समय किया जाता है। स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस आप देख सकते हैं। सबसे पहले हमको सब्जेक्ट का चयन करना पड़ता है, सब्जेक्ट, उसके बाद में यूज टू, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल, वह क्रिकेट खेला करता था। तो खेला करता था एक दिन की बात नहीं थी, वो आदत में था, खेला करता था, इसलिए खेला करता था ये क्रिया है, तो प्ले इसकी अंग्रेजी होगी। वह करता है, खेलने का काम वह का द्वारा किया जाता है, इसलिए इसकी अंग्रेजी सबसे पहले सब्जेक्ट सबसे पहले, उसके बाद यूज टू लगाएंगे, फिर जो है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, क्रिया का पहला रूप प्ले, और उसके बाद में ऑब्जेक्ट है क्रिकेट, तो he use to play cricket. मैं गरीबों की मदद किया करता था। ये भी आप ध्यान रखें कि इसमें भी किया करता था ये मजबूरी, ये जो है आदत में है, और मदद किया करता था ये आदत है उसकी, मदद करना, तो मदद करना क्रिया भी है, और कौन करता था? मैं, तो मैं की अंग्रेजी सबसे पहले I use to help the poor, गरीबों की मदद करता था। तुम उसे चिढ़ाया करते थे, you use to tease him, you use to tease him. तो यहाँ ये आदत प्रकट करने वाले वाक्यों का कुछ उदाहरण दिया है मैंने। आप और भी वाक्य अपनी किताबों की मदद से देख करके उसको हल कर सकते हैं। अनुवाद करने का जो तरीका होगा, सबसे पहले आपको आदत प्रकट करने वाले वाक्यों में सब्जेक्ट का चयन करना है, उसके बाद सभी सब्जेक्ट के साथ में यूज टू का यूज करना है, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और एट लास्ट ऑब्जेक्ट का प्रयोग करना होता है। negative sentence आप देख सकते हैं। negative sentence नकारात्मक वाक्य। तो नकारात्मक वाक्य में सबसे पहले नकारात्मक वाक्य का अनुवाद करते समय सभी कर्ताओं के साथ सामान्य वाक्य में मैंने आपको चार प्रकार के वाक्य बताए हैं। एक सामान्य होता है, एक सखा शब्द वाला, एक मजबूरी और एक आदत वाला। तो अगर सामान्य वाक्य है तो उसमें did not का प्रयोग किया जाता है सभी कर्ताओं के साथ और मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है। अगर वाक्य में सखा शब्द आ जाए तो क्या करेंगे? तो did not के बजाय could not का प्रयोग सभी कर्ताओं के साथ करते हैं और मुख्य क्रिया का पहला रूप इसमें भी लिखा जाता है। यदि वाक्य से मजबूरी प्रकट हो तो, तो सभी कर्ताओं के साथ हैड not to का प्रयोग करते हैं और मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है। आदत प्रकट होगी तो did not use to का प्रयोग करते हैं और मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है।
इसका उदाहरण आप देख सकते हैं। पहले तो वाक्य की रचना कैसे करेंगे, सबसे पहले सामान्य वाक्य अगर है तो सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर डिड नॉट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट का प्रयोग किया जाता है। ये फिर subject could not, verb first form object, ये सका शब्द आने पर इस वाक्य रचना इस प्रकार से करते हैं। अगर वाक्य से मजबूरी प्रकट है तो वाक्य की रचना सबसे पहले सब्जेक्ट, हैड नॉट टू और वर्ब फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट का प्रयोग। अगर वाक्य से आदत प्रकट होती है तो subject did not use to verb first form और ऑब्जेक्ट का प्रयोग होता है। तो सभी प्रकार के वाक्यों की रचना आप जो है अपनी कॉपी में नोट कर लें और जब भी अनुवाद करें तो इस वाक्य रचना को ध्यान में रखें। एग्जाम्पल, तुम पिछले वर्ष मुझे नहीं पढ़ाते थे। तो तुम पिछले वर्ष मुझे नहीं पढ़ाते थे तो नहीं शब्द आया तो नकारात्मक वाक्य हो गया। तो पढ़ाने का काम तुम के द्वारा, इसलिए यू, और डिड नॉट सामान्य वाक्य इसलिए डिड नॉट का प्रयोग किया। You did not teach me last year. Police चोर को नहीं पकड़ सकी तो सका शब्द आया है तो इसलिए कुड नॉट लगेगा। पकड़ने का काम पुलिस के द्वारा, द पुलिस कुड नॉट, पकड़ना का अंग्रेजी कैच द थीफ. मुझे अपनी कार नहीं बेचना पड़ा तो इसमें भी मजबूरी प्रकट है तो इसलिए आई मुझे है करता, I had not to sell my car, तो मुझे के साथ अपना शब्द की अंग्रेजी माई लिखा जाएगा। वह कक्षा में कहानी नहीं सुनाया करता था तो इसमें आदत है, सुनाया करता था, तो वह काम के कौन करता था, वह ही डिड नॉट कंपलसरी है, did not use to tell a story in the class. तो इस तरह से आप इसका अनुवाद देख सकते हैं। फिर अगले प्रकार का वाक्य है नकारात्मक में कभी नहीं शब्द आने पर। कभी नहीं शब्द आएगा तो क्या करेंगे, यदि वाक्य में कभी नहीं शब्द आया हो तो कभी नहीं शब्द की अंग्रेजी नेवर लिखी जाती है और डिड नॉट का प्रयोग नहीं किया जाता है। मुख्य क्रिया का दूसरा रूप लिखा जाता है। सका शब्द आने पर सभी कर्ताओं के साथ कुड नेवर का प्रयोग किया जाता है। मजबूरी प्रकट होने पर हैड नेवर टू का प्रयोग करते हैं। आदत प्रकट होने पर नेवर यूज टू का प्रयोग करते हैं। और सका शब्द, आदत और मजबूरी प्रकट करने वाले वाक्यों में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया जाता है, जबकि सामान्य वाक्य में वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज किया जाता है।
इसके वाक्यों की रचना देख लीजिए, इस प्रकार से होगी। Subject never verb second form object, फिर सब्जेक्ट कुड नेवर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऑब्जेक्ट, फिर अगला subject had never to verb first form object, फिर subject never used to verb first form object. तो इसका अनुवाद आप इस तरह से कर सकते हैं। एग्जाम्पल में देख लीजिए, वाक्य रचना के हिसाब से ही आपको अनुवाद करना है। वह झूठ कभी नहीं बोलता था, तो वह जो है करता है ही, और उसके बाद में लगाएंगे हम सूत्र के हिसाब से नेवर टोल्ड ए लाई। तो ही नेवर टोल्ड ए लाई, चूँकि ये सामान्य वाक्य है। वह मुझे कभी नहीं हरा सका, तो ये कभी नहीं आया है और हरा सका, सका शब्द आया है इसलिए कुड नॉट, तो वह जो है करता है, तो ही कुड नेवर डिफीट मी। तुम मुझे कभी, तुम्हें भूखा कभी नहीं सोना पड़ता, सोना पड़ा, तुम्हें भूखा कभी नहीं सोना पड़ा। तो इस वाक्य का अनुवाद आप जब करेंगे तो पड़ा शब्द आया है, इसका मतलब मजबूरी है, तो यू करता है, you had never to sleep hungry. अगला है, मैं उसे कभी नहीं बुला, बुलाया करता था। तो बुलाया करता था ये एक प्रकार से आदत थी, रोज़ की बात थी, तो मैं उसे कभी नहीं बुलाया करता था, तो I never used to call him. अब है प्रश्नवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक वाक्य में आपको पता है कि प्रश्नवाचक वाक्य कई प्रकार के होते हैं। सबसे पहले हम क्या से शुरू होने वाले वाक्यों के बारे में जानते हैं। अगर वाक्य क्या से शुरू होता है तो क्या की अंग्रेजी व्हाट नहीं लिखी जाती है, पहली शर्त है। क्या के स्थान पर डिड का प्रयोग किया जाता है सामान्य वाक्यों में, और यदि वाक्य में सका शब्द आया हो तो क्या के स्थान पर कुड का प्रयोग करते हैं। मजबूरी प्रकट होने पर क्या की अंग्रेजी हैड लिखी जाती है, अगर आदत प्रकट हो तो डिड लिखी जाती है, और ऐसी अवस्था में मुख्य क्रिया का पहला रूप लिखा जाता है। वाक्य की रचना इस प्रकार से होगी। सबसे पहले डिड या कुड का प्रयोग करेंगे वाक्य के हिसाब से, फिर सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। फिर मजबूरी प्रकट होगी तो had subject to verb first form object, और अगर आदत प्रकट है तो did subject use to verb की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं, क्या तुम कल उसे रुपए दिए, तो रुपए दिए तो दिए जो है ये क्रिया है। क्या शब्द आया है शुरू में, इसलिए क्या की अंग्रेजी डिड लिखेंगे। डिड यू करता, उसके बाद उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म गिव, Did you give, ध्यान से देखेंगे तो इसी क्रम में जो वाक्य की रचना है उसी क्रम में वाक्य का अनुवाद किया गया है। तो did you give him rupee yesterday. क्या सोहन कल अपना कार्य पूरा कर सका? तो क्या सका शब्द आया है, इसलिए क्या की अंग्रेजी कुड लिखी गई है। Could Sohan complete his work yesterday. क्या तुम्हें कल भूखा सोना पड़ा? तो हैड, तो इसमें पड़ा जो है आया है तो ये मजबूरी है, तो इसलिए क्या की अंग्रेजी हैड लिखी जाएगी। तो हैड you, तुम्हें करता है, टू स्लीप हंगरी यस्टरडे। फिर क्या वह मैदान में खेला करते थे? तो ये आदत हो गई, तो क्या की अंग्रेजी यहाँ पर डिड लिखेंगे, आदत प्रकट होने, did they करता है वह। फिर use to, use to play in the field. अब अगला प्रकार का वाक्य है प्रश्नवाचक शब्द बीच में आने पर। अगर प्रश्नवाचक शब्द बीच में आया है तो हम क्या करते हैं, यदि प्रश्नवाचक शब्द कब, कहाँ, क्यों, कैसे, कौन, किसे, किसको, क्या, अगर ये बीच में आए हैं शब्द तो वाक्य के बीच में आए हो तो क्या करते हैं, उस वाक्य का अनुवाद करते समय प्रश्नवाचक शब्द जो होता है उसकी अंग्रेजी वाक्य के प्रारंभ में लिखी जाती है। यानी कब, कहाँ, क्यों, कैसे ये शब्द अगर आए हैं तो उनकी अंग्रेजी पहले लिखेंगे, उसके बाद में हम सहायक क्रिया, उसके पश्चात में सहायक क्रिया, कर्ता और कर्म का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल में सबसे पहले वाक्य की रचना देखें आप। वाक्य की रचना में सबसे पहले अनुवाद करते समय क्या करते हैं, सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द लिखते हैं, उसके बाद वाक्य के अनुसार डिड या कुड का प्रयोग करते हैं और फिर सब्जेक्ट का, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट का प्रयोग होता है। इसी तरह से और वाक्य हैं। पहले क्वेश्चन वर्ड, अगर मजबूरी प्रकट हुई तो I had का प्रयोग, फिर सब्जेक्ट टू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन वर्ड। अगला है क्वेश्चन वर्ड और डिड का प्रयोग करते हैं और सब्जेक्ट, यूज टू और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म तथा ऑब्जेक्ट का प्रयोग किया जाता है। ये कब होता है? ये आदत प्रकट करने पर होता है। अब इसका एग्जाम्पल देख लीजिए। तुम कब बाजार जाते थे? तो कब शब्द जो है इसमें प्रश्नवाचक शब्द है, इसलिए इसकी अंग्रेजी पहले लिखी गई व्हेन. सामान्य वाक्य इसलिए डिड का प्रयोग, when did you go to market.
वह कैसे तुम्हें पढ़ा सकता था? तो सका शब्द आया तो सका शब्द में आया है और कैसे आया है तो कैसे के अंग्रेजी पहले लिए how could he teach you. Police को चोर को क्यों छोड़ना पड़ा? तो इसमें पड़ा शब्द आया इसलिए मजबूरी है। तो पुलिस क्यों शब्द आया प्रश्नवाचक शब्द है, तो प्रश्नवाचक शब्द को सबसे पहले क्यों, why had the police to release the thief. तुम प्रतिदिन एक पत्र क्यों लिखा करते थे? आप ध्यान से देख लीजिए कि सबसे पहले क्यों शब्द आया उसकी अंग्रेजी लिखी जाएगी और उसके बाद ये आदत में है इसलिए did you use to write a letter, इस तरह से ये अनुवाद किया जाएगा। Interrogative negative sentence, interrogative negative यानी प्रश्नवाचक नकारात्मक वाक्य, ये भी एक वाक्य का प्रकार है। तो इसमें क्या होता है, जो प्रश्नवाचक शब्द बीच में आने वाले वाक्य का नियम होता है, वाक्य रचना वैसे ही होती है लेकिन सब्जेक्ट के बाद नॉट का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं ये वाक्य की रचनाएं हैं, सामान्य वाक्य और सखा शब्द। पहले प्रश्नवाचक शब्द लिखते हैं, फिर did could first form subject not verb first form object. उसी तरह से मजबूरी प्रकट होने पर भी है question word had subject not to verb first form object. फिर आदत प्रकट होने पर वही प्रक्रिया रहेगी, question word did subject not use to verb first form object. Example देख सकते हैं, तुम्हारा नौकर कल दरवाज़ा क्यों नहीं खोला? तो क्यों नहीं खोला, ये क्यों नहीं प्रश्नवाचक नकारात्मक हो गया, तो इसलिए क्यों नहीं की अंग्रेजी पहले लिखेंगे व्हाई डिड, सामान्य वाक्य है, तुम्हारा नौकर तो your servant not open the door yesterday. सूत्र के हिसाब से आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम प्रश्नवाचक शब्द का चयन करते हैं व्हाई, उसके बाद डिड का प्रयोग किया, सामान्य वाक्य था, सका शब्द आया होता तो कुड का प्रयोग करते हैं। फिर उसके बाद सब्जेक्ट है तुम्हारा नौकर, योर सर्वेंट, नॉट नकारात्मक है तो नॉट लगा है, वर्ब की first form open the door object है यस्टरडे। इसी तरह से अगला वाक्य है तुम मुझे कल क्यों नहीं पहचान सके, तो इसमें सका शब्द आया है, तो मैंने बताया आपको सका शब्द आएगा तो प्रश्नवाचक शब्द के बाद कुड का प्रयोग करेंगे। Why could you not recognise me yesterday. उसे आज स्कूल क्यों नहीं जाना था, तो उसे आज स्कूल क्यों नहीं जाना था, तो क्यों की अंग्रेजी सबसे पहले why, why had he not to go to school today. अगला है तुम उसे भोजन क्यों नहीं दिया करते थे, तो आदत है, तो आदत है तो यूज टू का प्रयोग होगा। Why did you not use to give him food.
जब प्रश्नवाचक शब्द स्वयं करता हो। अगला प्रकार का वाक्य है, जब प्रश्नवाचक शब्द स्वयं करता हो तो वाक्य की रचना सबसे पहले क्या करते हैं, क्वेश्चन वर्ड का प्रयोग करते हैं और ऐसे वाक्यों में वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज होता है सामान्य वाक्य में। फिर ऑब्जेक्ट, फिर क्वेश्चन वर्ड, कुड सका शब्द आया है तो could, verb first form object का प्रयोग होता है। केवल सामान्य वाक्य में वर्ब का सेकंड फॉर्म लगता है। फिर आप ऐसे ही दूसरा देख सकते हैं, क्वेश्चन वर्ड है to first form object, question word use to verb first form object. अब एग्जाम्पल देखें, कल शेर किसने देखा, तो हु सॉ द लायन. तो इसमें प्रश्नवाचक शब्द ही जो है कर्ता का काम कर रहा है, किसने देखने का काम किसने के द्वारा, प्रश्न पूछने के काम भी उसी के द्वारा हो रहा है, इसलिए उसकी अंग्रेजी हु पहले लिखे, क्रिया का दूसरा रूप who saw the lion yesterday. अगला है, कौन सा चपरासी घंटी बजा सकता था, तो कौन सा चपरासी घंटी बजा सकता था, इसका अनुवाद कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम प्रश्नवाचक शब्द का चयन करें, कौन सा चपरासी, इसकी अंग्रेजी पहले लिखी जाएगी व्हिच प्यून। फिर सखा शब्द आने के कारण could, which peon could. फिर आप देखिए वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है तो रिंग द बेल. किसे कल यहाँ रुकना पड़ा, तो किसे कल यहाँ रुकना पड़ा, तो रुकने का काम किसे के द्वारा किया गया, इसलिए इसकी अंग्रेजी हु, और पड़ा शब्द आया है इसलिए मजबूरी है तो हैड टू, रुकना के अंग्रेजी स्टे here yesterday. कौन सी लड़की प्रतिदिन कहानी सुनाया करती थी, तो ये आदत में था, तो कौन सी लड़की का प्रश्नवाचक शब्द है, तो व्हिच गर्ल, यूज्ड टू आदत के कारण लिखा गया, टेल ए स्टोरी डेली। इस प्रकार से ये वाक्य का अनुवाद होगा। अगला है प्रकार, जब प्रश्नवाचक शब्द स्वयं कर्म हो, तो जब प्रश्नवाचक शब्द स्वयं कर्म होगा तो उस समय वाक्य की रचना आप देख सकते हैं इस तरह से होती है। क्वेश्चन वर्ड पहले डिड या कुड लगाते हैं, सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। इसी प्रकार से मजबूरी प्रकट होने पर भी है, question word had subject to verb first form, फिर question word did subject use to verb first form, ये आदत प्रकट करने पर होता है। उदाहरण देखें, तुम कल क्या किए, what did you do yesterday. तो क्या किए, क्या के अंग्रेजी सबसे पहले लिखना है, व्हाट, जो किए तो तुम, तुम इसका करता है तो what did you do yesterday. इसमें वह किसे ढकेल सकता था, सका शब्द है तो कुड लगेगा, तो और किसे ढकेल सकता था, तो यही कर्म है इसका, तो वह, तो वह करता है, तो पहले कर्म प्रश्नवाचक शब्द किसे के अंग्रेजी हुम, फिर सका शब्द आने के कारण कुड, कर्ता उसके बाद लगाया जाता है, फिर क्रिया का पहला रूप हुम कुड ही पुश। उसे कौन सी कहानी सुनानी पड़ी, तो which story had he to tell. तो सबसे पहले कौन सी कहानी की अंग्रेजी लिखना है, यही है प्रश्नवाचक शब्द। तो व्हिच स्टोरी हैड टू, मजबूरी प्रकट हुई है, पड़ा शब्द आया है, तो हैड ही टू टेल। अगला है तुम कहाँ बैठा करते थे, तो यानी आदत थी, तो where did you use to sit. तो इस प्रकार से ये पूरा वाक्य का अनुवाद करने का नियम है। और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, और अगर ये आपको समझ में आया है तो आप निश्चित रूप से आप अपने मित्रों को भी इसे शेयर करिए और लाइक करिए, और अगर आप चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए।